अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है Level Of Biological Organization, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। आज हम सारी Biological Organization को पढ़ेंगे as a long short MCQs, सारा टॉपिक डिटेल में एक ही वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। जैसे Biological Organization में सिंपल से हमने कॉम्प्लेक्स की तरफ जाना, मतलब कि Atom से लेकर individual तक जाना, they are called Biological Organization है। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं ये लाइफ रखते हैं और लाइफ जो बेस करती है वो एनर्जी के ऊपर, इनको एनर्जी की ज़रूरत होती है और एनर्जी हमारी बॉडी में जो गेन होती है जहाँ से आती है वो केमिकल रिएक्शंस, और केमिकल रिएक्शंस सारे के सारे जो परफॉर्म कर रहे हैं, जो बेस हो रहे हैं वो एलिमेंट्स के ऊपर। और दुनिया में टोटल एलिमेंट्स की तादाद 92 है जो कि नेचुरली अकरिंग एलिमेंट्स हैं अर्थ के ऊपर। पर इन 92 में से 16 एलिमेंट्स ऐसे हैं जिनको कहा जाता है बायो एलिमेंट्स, क्योंकि ये जो 16 एलिमेंट्स हैं ये प्रेजेंट होते हैं पर्टिकुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो जिंदा जानदार के अंदर जो एलिमेंट्स 16 मौजूद हैं आप उनको बायो एलिमेंट्स का नाम देते हैं। और यही वो एलिमेंट्स हैं जो केमिकल कंपाउंड्स बनाते हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर। अब ये जो 16 एलिमेंट्स हैं इनमें से कुछ मेजर एलिमेंट्स हैं, इन 16 में से कुछ माइनर एलिमेंट्स हैं। जो मेजर एलिमेंट्स हैं 16 में से वो 6 हैं, उनको मेजर एलिमेंट्स कहा जाता है, जो हमारी बॉडी का 99% मैस ऑफ बॉडी बना रहा है। इन 16 एलिमेंट्स में से जो 10 हैं वो माइनर एलिमेंट्स हैं जो हमारी बॉडी का 1% मैस ऑफ बॉडी बना रहे हैं। अब 99% में वो 10 6 कौन से वाले हैं जो कि 99% मैस ऑफ बॉडी बना रहे हैं, उन 6 का नाम है oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium, phosphorus. ये 65% है, कार्बन 18% है, हाइड्रोजन 10% है, नाइट्रोजन 3% है, कैल्शियम 2% है, फास्फोरस 1% है। और ये जो 1% है इनमें कौन कौन से है, जैसे potassium, sulphur, chlorine, sodium, magnesium, iron. ये जो पोटेशियम 0.35% है, सल्फर 0.25% है, क्लोरीन 0.15% है, सोडियम 0.15% है, मैग्नीशियम 0.05% है, आयरन 0.004% है। और इनमें से जो 6 तो आगे हैं, टोटल 10 है ना, 6 तो आगे, जो बाकी 4 हैं, एक आयोडीन, जिंक, कॉपर, मैंगनीज, ये ट्रेसिस एलिमेंट्स है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पोर्शन है एमसीक्यूज के लिहाज से। ट्रेसिस एलिमेंट्स को कभी ना भूलिएगा, यहाँ से लाजमी एक एमसीक्यूज आ जाता है। अब बात करते हैं आगे की। हमारे पास पहला जो लेवल है उसका नाम है atomic particle. जो छोटे छोटे स्मॉलेस्ट पार्टिकल हैं जो बनाते हैं that makeup on atom, आप उनको नाम देते हैं जैसे प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, इन स्मॉलेस्ट पार्टिकल को नाम देते हैं। जैसे कि आप कह सकते हैं atom, sorry proton, electron, neutron, they are called atomic particles हैं। इनसे क्या बनता है, Atom. तो ये ऐसे पार्टिकल हैं जो एलिमेंट को बनाते हैं और एलिमेंट की प्रॉपर्टीज को रिटेन करके रखते हैं। मतलब एलिमेंट्स को बनाने वाले पार्टिकल एटम्स हैं और इन एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज को रिटेन करने वाले का नाम क्या बेटा, एटम्स हैं। तो जितने भी जिंदा जानदार हो, जितने भी नॉन लिविंग मैटर हो, मुर्दा जानदार या बेजानदार या जिंदा जानदार, सब के अंदर क्या मौजूद होता है, सिंपल यूनिट।
और उस सिंपल यूनिट का नाम क्या, दे आर कॉल्ड Atom है। Atom से मिलकर बनते हैं Molecules, मतलब कंबाइन होना, कॉम्बिनेशन होना एटम्स का। वो Atom जो डिफरेंट एलिमेंट्स के हैं कंबाइन होते हैं आयोनिक कोवलेंट बॉन्ड के थ्रू, मतलब डिफरेंट एलिमेंट्स के Atom का कंबाइन होना रिजल्ट में क्या बनाता है, मॉलिक्यूल, और इनका कंबाइन किससे होना, आयोनिक या कोवलेंट बॉन्ड से है। अब मैं ब-, बात करता हूँ सिंपल जो सबसे मोस्ट कॉमन मॉलिक्यूलर Atom है, उसमें कार्बन है, ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, फास्फोरस है और सल्फर है। जब ये आपस में मिलेंगे तो दो तरह के मॉलिक्यूल बनाएंगे वजन के लिहाज से, एक है मैक्रो मॉलिक्यूल, एक है माइक्रो मॉलिक्यूल। मैक्रो का मतलब हाई मॉलिक्यूलर वेट रखने वाले, जैसे स्टार्च हो गया, प्रोटीन हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, लिपिड हो गया, ये जो ज़्यादा वजन रखने वाले होते हैं वो मैक्रो मॉलिक्यूल है। ऐसे मॉलिक्यूल जिनका लो मॉलिक्यूलर वेट होता है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, वाटर हो गया, they are called micro molecules कहलाते हैं। एक क्लासिफिकेशन हमारे पास कंपोजिशन के लिहाज से है, कुछ Molecules ऑर्गेनिक होते हैं, कुछ इनऑर्गेनिक होते हैं। ऑर्गेनिक का मतलब ऐसे मॉलिक्यूल जिनमें कार्बन और हाइड्रोजन दोनों मौजूद होते हैं, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल हैं, और अगर जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन do, uh, do not contain, जिसमें ये दोनों इकट्ठे एग्जिस्ट नहीं करते, वो इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है। जिसमें एग्जांपल है कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, और ऑर्गेनिक में एग्जांपल है amino acid, glycerol, glucose, nucleotides, जिसमें ए एम पी, ए डी पी और ए टी पी आ जाता है। अब बात करते हैं आगे का जो हमारा लेवल है मेरे बच्चे, उसका नाम है cell organelles. मतलब जो अगला हमारा लेवल आ गया, they are called cell organelles है। मतलब डिफरेंट जो माइक्रो और macromolecule जो आप पीछे पढ़ चुके हैं, ये माइक्रो और macromolecule जो डिफरेंट आपस में असेंबल टुगेदर होंगे एक पर्टिकुलर वे से, तो इनके मिलने से जो बनता है वो cell है, और इस cell के क्या बनते हैं बेटा, organelles. Cell है यूनिट ऑफ लाइफ, और organelles cell के अंदर जो मौजूद होते हैं ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं cell के अंदर जो परफॉर्म करते हैं स्पेसिफिक फंक्शन को, जैसे राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये organelles है जो किसके अंदर मौजूद होते हैं बेटा, cell के अंदर है। हमारे पास जो टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म है cell के लिहाज से, एक है यूनिसेलुलर, एक है कॉलोनियल, एक है मल्टी सेलुलर। यूनिसेलुलर वो होते हैं जो एक cell से मिलकर बनते हैं, कॉलोनियल वो होते हैं जो ग्रुप ऑफ cell से मिलकर बनते हैं, और मल्टी सेल वो होते हैं जिसके अंदर देखा जाए मैनी सेल्स मौजूद होते हैं, ट्रिलियंस के सेल्स की तादाद मौजूद होती है, they are called multi cellular. Unicellular में एग्जांपल है बैक्टीरिया, प्रोटिस्टा, कॉलोनियल की एग्जांपल है वॉलवॉक्स, और मल्टी सेलुलर की एग्जांपल आ जाती है ह्यूमन बीइंग आ जाती है। आगे, आगे, अ, अगर आगे बात की जाए टाइप्स ऑफ cell के लिहाज से, तो दुनिया में दो तरह के सेल्स हैं, एक है प्रोकैरियोट जो पहले वाले हैं और बाद में आते हैं यूकैरियोट। प्रोकैरियोट होते हैं जिनमें न्यूक्लियस नहीं होता, यूकैरियोट वो होते हैं जिनमें न्यूक्लियस डिफाइंड मौजूद होता है। प्रोकैरियोट वो है जिनमें लिमिटेड नंबर ऑफ organelles है, यूकैरियोट वो है जिसमें हर तरह का रिच नंबर ऑफ organelles मौजूद होता है। प्रोकैरियोट में मेम्ब्रेन बॉन्डेड organelles मौजूद नहीं होते और यूकैरियोट के अंदर मेम्ब्रेन बॉन्डेड organelles मौजूद होते हैं, जैसे कि आप कह सकते हैं माइटोकॉन्ड्रिया।
यूकैरियोट के पास मौजूद है और प्रोकैरियोट के पास मौजूद नहीं है, पर प्रोकैरियोट के पास राइबोसोम होता है जो कि बगैर मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेल है। इसके बाद जो अगला लेवल आता है जो कि बड़ा आसान सा लेवल है, बड़ा सिंपल सा लेवल है, बड़ा उसका नाम क्या बड़ा, दे आर कॉल्ड Tissues है। अब Tissues की बात की जाए तो ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल्स हैं, एक जैसे सेल्स का आपस में मिलना और परफॉर्म करना स्पेसिफिक फंक्शन को, दे आर कॉल्ड Tissues. मतलब एक जैसे सेल जब आपस में मिलते हैं और मखसूस काम अदा करते हैं, दे आर कॉल्ड Tissues हैं। इनमें हमारे पास दो तरह की एग्जांपल है, प्लांट Tissues और एनिमल Tissues। प्लांट Tissues में आ जाता है जाइलम और फ्लोएम। जाइलम मतलब कि इन्वॉल्व होता है वाटर ट्रांसपोर्टेशन में, फ्लोएम का काम है इन्वॉल्व होना फूड ट्रांसपोर्टेशन में। एनिमल Tissues के अंदर ग्लैंडुलर Tissues हैं, ये ग्लैंड वाले जो Tissues होते हैं ये हार्मोनल सक्रीशन करते हैं, और जो मस्कुलर Tissues होते हैं ये इन्वॉल्व होते हैं in the movement of animals के अंदर। इन Tissues को मिलाओगे तो आगे बन जाएगा ऑर्गन। ऑर्गन क्या है? डिफरेंट Tissues जो कि डिफरेंट Tissues हैं हैविंग रिलेटेड फंक्शन, जिनका एक जैसा फंक्शन है, मुख्तलिफ टिश्यू जिनका रिलेटेड एक जैसा मिलता जुलता फंक्शन है, आपस में असेंबल टुगेदर होंगे एक स्ट्रक्चर के अंदर जो कि कैरी आउट करेगा पर्टिकुलर फंक्शन। ऐसे स्ट्रक्चर को नाम देते हैं देयर कॉल्ड ऑर्गन है। तो ऑर्गन डिफरेंट टिश्यू से मिलकर बनता है, वो Tissues जो रिलेटेड फंक्शंस रखते हैं, इनका आपस में असेंबल टुगेदर होना एक स्ट्रक्चर के अंदर और फिर उस स्ट्रक्चर का परफॉर्म करना पर्टिकुलर फंक्शन को, आप ऐसे स्ट्रक्चर को नाम देते हैं they are called organ. Example दे रहा हूँ बेटा आपके सामने स्टमक। स्टमक आपके सामने ये देख सकते हैं, ये इसके बाहर वाले स-, जो Tissues है वो मस्कुलर स्मूथ मस्कुलर Tissues हैं, अंदर वाले सिक्रीटरी एपिथेलियल Tissues हैं। दोनों डिफरेंट Tissues हैं पर इन दोनों को मिलाकर ये एक ऑर्गन बना है। कैसे बना वो मैं आपको बता देता हूँ। इन Tissues का काम है सिक्रीटरी एपिथेलियल टिश्यू का गैस्ट्रिक जूस को खारिज करना, और जो स्मूथ मस्कुलर टिश्यू है इसका काम है कॉन्ट्रैक्ट करना वॉल ऑफ स्टमक को, ताकि मिक्स हो जाए फूड किसके साथ, गैस्ट्रिक जूस के साथ, और ये पुश करता है ये मसल फूड को टुवर्ड द पोस्टीरियर एंड, नीचे की तरफ लेके जाने के लिए खुराक को ये जो कॉन्ट्रैक्ट करता है मसल उसका नाम है स्मूथ मस्कुलर Tissues है। इन दोनों के मिलकर काम करने से क्या होगा, डाइजेशन ऑफ फूड होगी, और डाइजेशन ऑफ फूड होना ये फंक्शन है ऑर्गन का, पर डिफरेंट टिश्यू से मिलकर ये फंक्शन बना है, इसलिए आप स्टमक को नाम दे सकते हैं दे आर कॉल्ड ऑर्गन है। अगर प्लांट्स के Tissues की, अ, प्लांट के ऑर्गन की नाम बात की जाए तो रूट्स आ जाता है, लीफ आ जाता है, स्टेम आ जाता है और फ्लावर्स आ जाते हैं। अगर मैं कहता हूँ फॉर एग्जांपल ये आपके सामने पूरा का पूरा एक ट्री है, ये इसकी रूट्स हैं, ये इसका स्टेम है, ये इसका फ्लावर्स हैं और ये इसके लीफ हैं। लीफ का काम है फोटोसिंथेसिस को परफॉर्म करना, फ्लावर का काम है रिप्रोडक्शन को काम, अ, मदद देना, स्टेम का काम है सपोर्ट देना मुकम्मल प्लांट को, और रूट्स का काम होता है नीचे की तरफ जो मौजूद है ये प्लांट्स को सोइल के अंदर एनकरेज धंसा के रखती है, अब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर, मिनरल्स और स्टोर ऑफ फूड में मदद देना, ये किसका काम बेटा, रूट्स का। तो प्लांट्स के ऑर्गन कितने हो गए, एक दो तीन और चार हैं।
अब बात करते हैं अगले Organization Level की, जो कि हमारे पास जो अगला आ जाता है बेटा, उसका नाम है organ system. अब organ system क्या है कि डिफरेंट organs का आपस में असेंबल टुगेदर होना, मतलब organs मिल रहे हैं ना। अब जब डिफरेंट organs आपस में मिलते हैं और परफॉर्म करते हैं, परफॉर्मिंग पर्टिकुलर फंक्शन, तो डिफरेंट ऑर्गन के असेंबल होने के बाद जो स्ट्रक्चर बनता है they are called organ system. जैसे respiratory system, reproductive system, digestive system, circulatory system. Respiratory system का काम क्या है? रेस्पिरेशन में मदद देना। रिप्रोडक्टिव सिस्टम का काम क्या है? रिप्रोडक्शन में मदद देना। डाइजेस्टिव सिस्टम का काम क्या है? डाइजेशन में मदद देना। सर्कुलेटरी सिस्टम का काम क्या है? सर्कुलेशन में मदद देना। ये सारे जो आपके सामने मैंने बताए हैं they are called organ system है। इनसे मिलने के बाद जो बनता है एक मुकम्मल जानदार, they are called individual. मतलब कि वेरियस organ system, जो मुकम्मल, जो कंप्लीट organ system है, वेरियस organ system एनिमल के जब असेंबल टुगेदर होते हैं तो फिर क्या बना देते हैं? individual. individual को ऑर्गेनिज्म भी कह सकते हैं, क्योंकि ऑर्गेनिज्म या individual के अंदर दो चीजें मौजूद होते हैं, इंडिविजुअलिटी और कोऑर्डिनेशन। इंडिविजुअलिटी का मतलब हर एक जानदार डिफरेंट खसूसियात रखता है, हर एक जानदार के अंदर कोऑर्डिनेशन सिस्टम होता है अमंग द प्रोसेस, फंक्शन और एक्टिविटीज ऑफ बॉडी के अंदर। मतलब जितने भी प्रोसेस चल रहे हैं, जो भी फंक्शंस अदा हो रहे हैं बॉडी के अंदर, जो भी बॉडी के अंदर एक्टिविटीज हो रही है, इनके अंदर क्या होता है? कोऑर्डिनेशन सिस्टम मौजूद होता है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, एक्सरसाइज करने के दौरान जब आप बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं तो आपके दिल की रफ्तार तेज़ हो जाती है, सांस की रफ्तार तेज़ हो जाती है और ब्लड सप्लाई ज़्यादा होता है मसल cell की तरफ। तो यहाँ पे कितने डिफरेंट सिस्टम मिलके काम करते हैं। जैसे एक है हार्ट बीट वाला, जैसे आप कह सकते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम और मस्कुलर सिस्टम, ये सारे मिलकर एक काम अदा कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड जाए मसल cell की तरफ। इस तरह ये जो सिस्टम होता है, आप ऐसे प्रोसेस को नाम देते हैं, they are called coordination process है। एनिमल्स के अंदर जो कोऑर्डिनेशन है उसको कंट्रोल करने वाला नर्वस और केमिकल कोऑर्डिनेशन सिस्टम होता है। नर्वस में सेंट्रल नर्वस सिस्टम आता है और peripheral nervous system. Peripheral nervous system को न्यूरॉन बनाता है और सेंट्रल नर्वस सिस्टम को ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड बनाता है। केमिकल सिस्टम ग्लैंड से मिलकर बनता है। और प्लांट्स के अंदर सिर्फ एक ही सिस्टम होता है कोऑर्डिनेशन का, और वो है केमिकल कोऑर्डिनेशन सिस्टम, क्योंकि प्लांट के पास ना ब्रेन है, ना स्पाइनल कॉर्ड है, ना न्यूरॉन है, तो इसका मतलब प्लांट के पास क्या होता है बेटा? केमिकल कोऑर्डिनेशन है। जज़ाकल्लाह खैर। ये कंप्लीट टॉपिक था, एज इट इज ही रिवीजन होगी, पूरी की पूरी किताब अपलोड हो रही है, 2023 की भी, 2022 में भी हुई थी, 2021 में भी हुई थी। अब ये मैं ज़्यादा से ज़्यादा जो मटीरियल वो सारा मिलाकर एक लेक्चर बना रहा हूँ ताकि आपके लिए आसानी हो सके, आप तेज़ी से रिवीजन कर जाएँ। ओके भाई, जज़ाकल्लाह खैर।